हेलो दोस्तों मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं क्रिएटिव फार्मिंग यूटूब चैनल दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने धान की नर्सरी में अंचाहिक खर्पतवार को किस तरह से नश्ट करेंगे कौन सी दबाई का स्प्रे करें किस तरह से स्प्रे करना इस सब की संपूर्ण जानकारी आपके इस वीडियो में करेंगे चले वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों अगर आपने अभी तक हमने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करने हैं यह परिजात कंपनी की ओरिएंटल हर्विसाइड दबा इसको आप 10 ml प्रती टंकी जो आपकी 15-20 लीटर का स्प्रे पंप होता है उस पे डाल कर आप अपने को खर्पतवार पे इस प्रे कर देना है यह जो डिब्बी है यह 10 ml की है इसको आ ना है एक बात का ध्यान रखें जब आप इस्प्रे करने वाले हो तो आपके धान की नर्शरी में पानी नहीं होना चाहिए नमी मात का होना चाहिए और इस प्रे करने के बाद आपको करीब 6-7 घंटे तक पानी खेत में नहीं भरना है 6-7 घंटे बाद पानी भर आपको अच्छा बेतीन रिजल देखने को मिलेगा उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा मिलते हैं एक और वीडियो पर एक नहीं जानकारी से साथ तब तक के लिए जय हिंद जय किसान